अगला अध्याय शद्धौफ शोधन की विधी उपमन्यों कहते हैं यदू नंदन इसके बाद गुरु शिश्य की योगता को देखकर उसके संपुर्ण बंधनों की निब्रती के लिए शद्धौफ शोधन करें कला तत्व भुवन वर्ण पद और मंत्र यही संशेप में छे अध्वा कहे गए हैं निब्रती आदी जो पाश कलाये हैं उन्हें विध्वान पुरुष कला अध्वा कहते हैं अन्य पाश अध्वा इन पाशो कलाओं से ब्याप्त हैं शिप तत्व से लेकर भुमे पर्यंत ज दो प्रकार का हैं आधार से लेकर उन्हें नार तक भुमना ध्वा कहा गया है यह भेद और उप्भुईदों को छोड़कर साथ हैं रुद्र स्वरूप जो पचास वर्ण हैं उसे वर्णा ध्वा की संग्या दी गई है पदों को पदा ध्वा कहा गया है जिसके अनेक मंत्रा ध्वा होता है जो परमविद्या से व्याप्त है जैसे तत्व नायक शिव की तत्वों गर्णा नहीं होती उसी प्रकार उस मंत्र नायक महेश्वर की मंत्रा ध्वा में गर्णा नहीं होती कल अध्वा व्यापक है और अन्य अध्वा व्याप्त है जो इस बात को ठीक ठाक नहीं जानता वह अध्वशोधन का अधिकारी नहीं है जिसने छे प्रकार की अध्वा का रूप नहीं जाना वह उनके व्यापक व्याय भाव को नहीं समझ सकता इसलिए अद्वाओं के सौरूप तथा उनके व्याप्त व्यापक भाव को ठीक ठाक जानकर ही अद्वशोधन करना चाहिए पुर्वबत कुंड और मंडल निर्मान का कारे वहां करके पुर्व दिशा में दो हाथ लंबा चोड़ा कलश मंडल बनाए तत्पश्चाद शिवाचारे शिश्य सहित इसनान और नित्य कर्म करके मंडल में प्रविस्ट हो पहले की भाती ही शिवजी की पूजा करें फिर वहां लगभग चार सिर चावल से तयार की गई खीर में से आधा प्रभु को नयवेद लगा दे और शेश खीर को होम के लिए रख दे पूर्विदिशा की ओर बने हुए मंडल में गुरु पाच कल्शों की स्थापना करें चारों को चारों दिशाओं में रखें और एक को मद्धिभाग में उन कल्शों पर मूल मंत्र के नमह शिवाय इन पाचों अक्षरों को बिंदू और नाथ सी युक्त करके उनके द्वारा कल्प बिधी के ज्याता पुरु इशान आदी ब्रह्मों के स्थापना करें मध्यवर्ति कलश पर ओम नमा इशाय नाम नमा इशानम इस्थापयामी कहकर इशान की स्थापना करें पुर्वर्ति कलश पर ओम तत्पुर्शाय नमह तत्पुर्शम इस्थाप्यामी कहकर तत्पुरुष की दक्षन कलश पर ओम शिम अरोधाय नमह अग्हुरम इस्थाप्यामी कहकर अग्हुर की बाम या उत्तर भाग में रखे हुए कलश पर ओम वाम देवाय नमह वाम देव पश्चिम कलश्पर ओम्यम सद्दो जातम नमः सद्दो जातम इस्थाप्यामी कहकर सद्दो जातकी इस्थापना करें। का तर्पनान्त करके पूर्ण हुति होम करने के पश्चात प्रदीपन कर्म करें। प्रदीपन कर्म से ओम हुम नमश्रिवा फटा स्वाहा का उच्चारन करके क्रमश हरदय आधी अंगों को तीन-तीन आहुतियां देनी चाहिए। अंगों में हरदय, सिल, शिखा, कवच, नैतरत्रय और अस्त्र इन छै की गणना है। इन में से एक-एक अंग की तीन-तीन वार मंत्र पढ़कर तीन-तीन आहुतियां देनी चाहिए। इन सब के सौरूप का तेजस्वी रूप में चिंतन करना चाहिए। इसके बाद ब्राम्हन के कुमारी कन्या के द्वारा काते हुए सफेद सूत को एक बाद त्रगुण करके पुनह त्रगुण करें। फिर उस सूत्र को अभिमंत्रित करके उसका एक छोर शिश के शिखा के अगर भाग में बान दें। शिश सिर उचा करके खड़ा हो उस अवस्था में बहसूत उसके पैर के अंगूठे तक लटकता रहे। सूत को इस तरह लटका कर उसमें सुछुणना नाड़ी की सयोजना करे। फिर मंतग्र गुरू शांत्र मुद्रा के साथ मूल मंतर से तीन आहूती का होम करके उस नाड़ी को लेकर उस सूत्र में स्थापित करे। फिर पूरुवत फूल फेक कर शिश किल हिदय में ताड़न करे। और उस से चैतन्य को लेकर बाहरा आहूतियों के पश्चात शिप को निवेदित कर उस लटकते हुए सूत्र को एक सूत्र से जोड़े और हुम पटह मंतर से रक्षा करके उस सूत्र को शिश के शरीर में लपेड़ते। फिर यह भावना करे कि शिश के शरीर मूंतर तरह मैं पाश है, भोग और भोगयत्व का लक्षन है, यह विशय इंद्रिय और देह आधी का जनक है। ददनंतर सांधिय अतिता आधिपाश कलाओं की जो आकाशादी तत्व रूपनी हैं उस सूत्र में उनके नाम ले लेकर जोड़ना चाहिए। इसी तरह इन कलाओं का योजन करके उनके नाम के अंत में नमह जोड़कर इनकी पुजा करें। यथा शांतिय अतिते काल है नमह इत्यादी अत्वा आकाशादी के बीच भूत हम यम रम बम लम मंत्रों द्वारा या पंचाशर के पाँच अक्षरों में नाद बिंदु का योग करके बीच रूप हुए उन मंत्रों अक्षरों द्वारा क्रम शह पूर्वोक्त कार करके चिंतन करें इसी तरह मलादी पाशों में भी कलाओं की व्याप्ति देखें फिर आहुती करके उन कलाओं को संदीपित करें तदनंतर शिश्र के मस्तक पर पुश्वर से ताडन करके उसके शरीर में लिप्टे हुए सूत्र को मूल मंत्र के उच्चारन पूर्वक शांतियाती पुर्वक्त कारे करके तीन आहुतियां देकर मंडल में पुनह शिव का पूजन करें इसके बाद देवता की दक्षिन भाग में शिश्र को कुछ युक्त आसन पर मंडल के उत्रा भीमुक बिठा कर गुरू होमवशिस्ट चरू उसे दें गुरू के दिये हुए उस चरू क शिश्र आधर पूर्वक ग्रहन करके शिव का नाम ले उसे खा जाए फिर दो बार आश्मन करके शिव मंत्र का उच्चारन करें इसके बाद गुरू दूसरे मंडल में शिश्र को पंच गव्य दे शिश्र भी अपनी शक्ति के अनुसार उसे पी कर दो बार आश्मन करके श पूर्वत बिठा कर उसे शास्त्रोक्स लक्षण से युक्त दंतधावन दे शिश्य पूर्विया उत्तर की और मुह करके बैठे और मौन हो उस दातों के कोमल अगर भाग के द्वारा अपने दातों की शुद्धी करे फिर उस दातों को धोकर फेक दे और कुल्ला करके मुह ह आग्या पाकर शिश्य हाद चोड़े हुए शिव मंडल में प्रवेश करे उस फेके हुए दातों को यदि गुरु ने पूर्व उत्तर या पश्चिम दिशा में अपने सामने देख लिया हो तब तो मंगल है अन्य था अन्य दिशाओं में देखने पर अमंगल होता है यद पस्चाज शिश्य का इसपर्श करके उसके कान में शिव नाम का जब करके महादेव जी के दक्षिन भाग में शिश्य को बिठाए बहानूतन बस्र पर बिशे हुए कुषको अभिमंत्रित आसन पर पवित्र हुआ शिश्य मन ही मन शिव का ध्यान करते हुए पूर्व की ओ और सिरहाना करके रात में सोए शिखा में सूथ बंधे हुए उस शिखा की शिखा को शिखा से ही बांद कर गुरु नूतन बस्रद्वारा हूंकार उच्चारन करके उसे धग दे फिर शिखा के चारों और बसमतिल और सरसों की तीन रेखाएं खीच कर फट मंत्र का जब करके रेखा के बारे भाग में दिख पालों के लिए बली दें शिख्रवी उबास पूरवक वहां रात में सोया रहे और सवेरा होने पर उठकर अपने देखे हुए सपन की बातें गुरु को बताएं